सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएं आयोजित कर रहे हैं जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आप अपनी रीढ़ की हड्डी का लचीलापन बढ़ाना चाहते हैं, उसको फ्लेक्सिबल बनाना चाहते हैं? साथ ही साथ आपकी नेक में बहुत ज़्यादा स्टिफनेस रहती है और आप अपनी नेक मसल्स की स्टिफनेस को दूर करना चाहते हैं, नेक को अपनी फ्लेक्सिबल बनाना चाहते हैं। साथ ही साथ आपको डाइजेशन से रिलेटेड समस्याएं हैं, आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, आपका जो पाचन तंत्र है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, आप अपने डाइजेशन को एक्टिव करना चाहते हैं। आपका जो माइंड है वो बहुत ज़्यादा शांत रहता है, मस्तिष्क बहुत ज़्यादा थॉट्स आपके दिमाग में रहती हैं और आप अपने दिमाग को शांत करना चाहते हैं। साथ ही साथ आपकी थायराइड ग्लैंड अच्छे से काम नहीं कर रही है, आपका जो थायराइड लेवल है वो अप और डाउन होता रहता है, वो बैलेंस नहीं है। आपके शोल्डर्स में बहुत ज़्यादा स्टिफनेस है, आपकी हिप मसल्स को आप फ्लेक्सिबल बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज के अभ्यास में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में जो आपको हेल्प करेगा आपकी इन सारी समस्याओं को दूर करने में। साथ ही साथ इस आसन के रेगुलर अभ्यास से, लगातार अभ्यास से आपको और भी कई ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे, जिनके बारे में हम आपको इस आसन के अभ्यास के दौरान बताएंगे। तो दोस्तों, मैं अतुल मिश्रा और आप सभी का स्वागत है siddhi yoga में। तो चलिए दोस्तों, अपने शशांकासन rabbit pose का अभ्यास शुरू करने से पहले हम अपने इस आसन की कैटेगरी और कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, अगर कैटेगरी की बात करें तो ये जो हमारा शशांकासन rabbit pose है, ये आपके सिटिंग पोस्चर्स की कैटेगरी में आता है। साथ ही साथ ये एक फॉरवर्ड बेंडिंग पोज है, तो फॉरवर्ड बेंडिंग पोजेस की कैटेगरी में भी आता है और ये एक इन्वर्जन पोज भी है और स्ट्रेचिंग पोज भी है, तो साथ ही साथ ये इन्वर्जन पोजेस की कैटेगरी में और स्ट्रेचिंग पोजेस की कैटेगरी में भी आता है। आप समझ लेते हैं इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस। तो दोस्तों, अगर आपको नी जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको अर्थराइटिस की समस्या है, घुटनों में दर्द है, या फिर आपको हिप जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, अगर आपको पेट पर हाल ही में कोई सर्जरी हुई है और प्रेग्नेंट लेडीज़ को भी नहीं करना है, साथ ही साथ अगर आपको बैक से रिलेटेड पेन है, आपकी अपर बैक से रिलेटेड पेन है, आपको शोल्डर्स में पेन है, या फिर आपको सर्वाइकल की समस्या है, तो आपको इस आसन के अभ्यास को करने से बचना है। साथ ही साथ जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर है या हाइपरटेंशन की समस्या है, वो भी इस आसन के अभ्यास को करने से बचेंगे। अगर आप फिर भी इस आसन का अभ्यास करते हैं तो आपको एक बहुत ही अच्छे योग शिक्षक के सानिध्य में ही इस आसन का अभ्यास करना है।
तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं अपने इस आसन के अभ्यास की ओर। तो अभ्यास से पहले हम इसके जो प्रिपरेटरी पोस्चर्स हैं वो और इसके लिए क्या-क्या प्री प्रैक्टिसेस हैं उनको समझ लेते हैं। तो दोस्तों, इस आसन के अभ्यास के लिए जो प्रिपरेटरी पोस्चर्स हैं वो है हमारे वज्रासन और बालासन, चाइल्ड पोज। तो ये दोनों आसन आप लोगों को प्रैक्टिस करने हैं। तो सबसे पहले चलते हैं, चलिए वज्रासन की तरफ। तो देखिए वज्रासन भी है, इस आसन के लिए प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है। तो आपको क्या करना है, आपको पहले दंडासन में, सभी लोगों को दंडासन में बैठना है इस तरीके से। और दंडासन में बैठने के बाद आपको अपने दाएं पैर को अपने घुटने से बैंड करके दाएं पैर की एड़ी को अपने दाएं हिप के नीचे, बाएं पैर को घुटने से बैंड करके बाएं पैर की एड़ी को अपने बाएं हिप या कूल्हे के नीचे रख लेना है आपको। और इस तरीके से आपको वज्रासन की पोजीशन में बैठ जाना है। दोनों पैर के अंगूठे आपस, आपस में टच रहेंगे और आपको अपने हिप्स पर बैठना है। तो ये हो गया दोस्तों आपका वज्रासन। और जो सेकंड प्रिपरेटरी पोस्चर है इसके लिए वो आता है हमारा चाइल्ड पोज। तो चाइल्ड पोज में हमें क्या करना होता है, आपको अपने दोनों हाथों को इस तरीके से बॉडी के साइड से पाम्स को ऊपर की तरफ रखते हैं और धीरे धीरे आपको इस तरीके से फॉरवर्ड बेंडिंग करते हुए अपने फोरहेड को मैट पर रेस्ट करना होता है, अपने हिप्स को हील्स पर टच रखना होता है और दोनों हाथों को इस तरीके से बॉडी के साइड से लूज छोड़ना होता है। तो ये दोस्तों इस आसन के लिए प्रिपरेटरी आसना है। आपका जो शशांकासन है rabbit pose, उसके लिए आपको वज्रासन और चाइल्ड पोज दोनों आसन में प्रैक्टिस करनी है। अगर आप वज्रासन नहीं कर सकते हैं, अगर आप चाइल्ड पोज में आपकी पोजीशन इस तरीके से है, आप नहीं टच हो पा रहे हैं, आपकी बॉडी जो है वो नीचे की तरफ नहीं आ रही है, हो सकता है कुछ लोगों का पेट है वो बहुत ज़्यादा आगे की तरफ बढ़ा हुआ है जिसकी वजह से वो आगे की तरफ नहीं झुक पा रहे हैं, उनका पेट यहाँ स्टक हो रहा है, तो आप जो है शशांकासन या rabbit pose का अभ्यास करने के लिए तैयार नहीं है। तो आप शशांकासन rabbit pose का अभ्यास तब तक नहीं कर सकते हैं जब तक चाइल्ड पोज में आपका जो फोरहेड है, आपका जो माथा है वो नीचे मैट पर टच नहीं हो जाता। तो ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। साथ ही साथ वज्रासन का भी अभ्यास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखते हैं दोस्तों इस आसन के लिए जो प्री प्रैक्टिसेस हैं वो क्या है। तो जो प्री प्रैक्टिसेस की बात करें तो इस आसन के लिए जो प्री प्रैक्टिस सबसे अच्छी प्री प्रैक्टिस है वो है हमारी कैट एंड काउ की प्रैक्टिस। तो आपको श्वास भरते हुए बैक को आर्च करेंगे, हेड को अप, श्वास छोड़ते हुए बैक को हंच करेंगे। तो आप इस तरीके से आपको कैट एंड काउ पोज की प्रैक्टिस करनी है। ये काफ़ी अच्छी प्रिपरेटरी प्रैक्टिस और आसन है आपके शशांकासन की प्रैक्टिस के लिए। ये आपकी स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है। तो जिस तरीके से हम इस तरीके से बैक को हंच कर रहे हैं, सेम ये जो हंचिंग है ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके शशांकासन rabbit pose में। अगर आप अपनी बॉडी को इस तरीके से हंच नहीं कर पा रहे हैं तो आपको इस चीज़ को सीखना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस तरीके से हंच करना। तो आपको इसके पहले कैट एंड काउ का अभ्यास करके अपनी बैक पर अच्छे तरीके से कमांड रखनी है, जिससे कि आप अपनी बैक को आर्च और हंच कर पाएँ। सेम आप लोगों को ये प्रैक्टिस वज्रासन में बैठकर श्वास भरते हुए आर्च करेंगे, श्वास छोड़ते हुए हंच करेंगे, श्वास भरते हुए आर्च करेंगे, श्वास छोड़ते हुए हंच करेंगे, श्वास भरते हुए आर्च करेंगे, श्वास छोड़ते हुए हंच करेंगे। ऐसे आपको इस आसन के अभ्यास की प्रैक्टिस के लिए तैयार हो जाना है। तो ये काफ़ी अच्छी प्री प्रैक्टिस है आपके अभ्यास के लिए। अब देखिए इस आसन के अभ्यास को अगर आप करना चाहते हैं तो आपको प्रॉप्स का भी यूज़ करना होगा स्टार्टिंग में, ठीक है। तो पहले मैं आपको प्रॉप्स के साथ बताऊंगा आप कैसे एज अ बिगिनर अभ्यास कर सकते हैं। बट यहाँ पर अभ्यास को शुरू करने से पहले जो मैंने आपको आसन बताए हैं, इसके जो प्रिपरेटरी आसना है वो, और जो प्री प्रैक्टिसेस बताई हैं कैट एंड काउ की टेबल टॉप में और वज्रासन में, ये आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। पहले डायरेक्टली आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है, ऐसी गलती ना करें, तभी लोगों को इंजरी होती है, ठीक है ना। और साथ ही साथ आपको जो है और भी दिक्कतें आ सकती हैं अगर आप गलत तरीके से बिना प्रिपेयर किए अपनी बॉडी को इस आसन के अभ्यास को करते हैं। जब हम कोई भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर आप कोई भी योगा क्लास कर रहे हैं उसमें आप कंटिन्यू प्रैक्टिस कर रहे हैं आसनों की, तब आपकी बॉडी हीट रहती है, मसल्स ओपन रहती हैं, जॉइंट्स ओपन रहते हैं, मसल्स हीट रहती हैं, तब आप फ्लो में कर सकते हैं। अगर आप सेपरेटली इस आसन का अभ्यास कर रहे हैं तो ये जो प्री प्रैक्टिसेस और आसन आपको बताए हैं इनकी प्रैक्टिस जरूर करें। अब उसके बाद चलते हैं अपने अभ्यास की तरफ। तो आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से दोनों घुटनों पर पर खड़े हो जाना है, हाथों को नीचे रख के अपने हिप्स को अपने हील से ऊपर उठा लेना है, घुटनों को मिलाकर रखना है, दोनों पैरों को मिलाकर रखना है। तो इस आसन के अभ्यास में आपको अपने हाथों को थोड़ा सा पीछे की तरफ लेके आएंगे अपने घुटनों के पास। अब आपको क्या करना है, आपको अपनी बैक को हंच करते हुए आपको ट्राई करना है अपने फोरहेड को अपने नीज के पास रखने का, इस तरीके से ट्राई कीजिए। इस तरीके से श्वास भरते हुए आप आएंगे, श्वास छोड़ते हुए अपने फोरहेड, आपके जो माथा है फोरहेड को अपने घुटनों से टच करने का ट्राई करना है। श्वास भरिए, श्वास छोड़िए, श्वास भरिए, श्वास छोड़िए। ओके, अगर आपका फोरहेड जो है वो नीचे टच नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आप ब्लॉक्स का यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप क्या है, बैक को हंच कीजिए, ब्लॉक पर टच कीजिए, आप बेंड कीजिए एल्बोज को, टच कीजिए बैक, बेंड कीजिए, टच कीजिए बैक। आप इस तरीके से बैक की हंचिंग का प्रयास कर सकते हैं। फिर धीरे धीरे आप क्या करेंगे, एक ब्लॉक को एक ब्लॉक को हटाकर दूसरे ब्लॉक के साथ प्रैक्टिस करेंगे। अपने फोरहेड को ब्लॉक पर टच कीजिए, धीरे से बैक, श्वास छोड़ते हुए डाउन, श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए अपने टॉप ऑफ द हेड को, श्वास भरते हुए आप, श्वास छोड़ते हुए टॉप ऑफ द हेड को, श्वास भरते हुए आप। तो ये प्रैक्टिस आपको करनी है ब्लॉक के साथ, जिससे कि आप अपनी स्पाइन को हंच करना सीख पाएँ। तो ये क्या करता है, ये हेल्प करता है आपकी स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में। अगर आपको लोअर बैक पेन की समस्या है तो उसमें आपको बहुत रिलीफ मिलेगा इस आसन के अभ्यास से। साथ ही साथ आपके नेक पे जो जकड़न रहती है, नेक में जो स्टिफनेस रहती है, उसको दूर करने में हेल्प करता है। और साथ ही साथ ये एक इन्वर्जन पोज है तो आपके ब्लड फ्लो को हेड की तरफ इंक्रीज़ करता है, जिससे कि आपका जो ब्रेन है उसको काम करने में, आपके मस्तिष्क को शांत करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। स्ट्रेस की अगर आपको समस्या, अगर आपको तनाव है तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प देता है आपके तनाव में। साथ ही साथ आपके अंदर जो हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं, ख़ासतौर से महिलाओं में, लेडीज़ में जो हार्मोनल इम्बैलेंस होते हैं, उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। अगर आपका थायराइड जो है वो बैलेंस नहीं, आपका थायराइड अप डाउन हो रहा है, तो आपको थायराइड में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है उसको कंट्रोल करने में। साथ ही साथ ये आपके वात और पित्त को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ये आसन। अब हमने ब्लॉक के साथ प्रैक्टिस कर ली है, ठीक है ना। आप देखते हैं हम बेल्ट का यूज़ करेंगे इस आसन में किस तरीके से करना है। अगर आपके लिए पॉसिबल है तो आप दोनों हाथों से अपने हील्स को आपको पकड़ लेना है, ठीक है। दोनों हील्स को पकड़ने के बाद आपको बैक को हंच करना है, अपने फोरहेड को अपने नीज से टच करते हुए धीरे धीरे आपको अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठाना है। इस तरीके से हाफ करते रहिए अपने हिप्स को। दोनों हाथों से टाइटली आपको अपने हील्स को पकड़े रहना है। वापस आने के लिए धीरे धीरे नीज को बेंड करेंगे और इस तरीके से आप अप आ सकते हैं। अगर किस कुछ लोग होंगे जिनके कि हाथ हैं वो यहाँ स्लिप हो रहे हैं, आप अपने हाथों को नहीं, हाथों से अपनी पैर की एड़ियों को नहीं पकड़ पा रहे हैं, तो यहाँ आप बेल्ट का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से आप बेल्ट का यूज़ करेंगे। अगर आप पकड़ पा रहे हैं अपनी पैर की एड़ियों को तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अगर आप नहीं पकड़ पा रहे हैं तो आप इस तरीके से बेल्ट का यूज़ कर लीजिए, ठीक है ना। आप टोज़ में फंसा सकते हैं इस तरीके से, टोज़ को टक कर लीजिए, इस तरीके से आप फंसा सकते हैं, थोड़ा ईजी हो जाता है। फिर बैक को हंच करते हुए आप एल्बो को पेंट करते हुए नीचे रख लीजिए। फिर धीरे धीरे आपको क्या करना है, एल्बो को सीधा करना है, हिप्स को ऊपर की तरफ, ब्रीथिंग पर ध्यान देना है, धीरे से बैक। तो अगर आप अपने पैर को, एड़ियों को नहीं पकड़ पा रहे हैं, आपके हाथ पैरों तक नहीं पहुंच रहे हैं, आपके जो शोल्डर्स जॉइंट हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्टिफ हैं, तो आप इस तरीके से बेल्ट का यूज़ कर सकते हैं इस आसन के अभ्यास में। तो ये जो प्रॉप्स हैं ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं आपके अभ्यास को ईजी बनाने में, आपके अभ्यास को अच्छा बनाने में, साथ ही साथ आपकी बॉडी को ओवर स्ट्रेच होने से रोकती हैं, आपको इंजरीज की जो है समस्या नहीं रहती है अगर आप प्रॉप्स का यूज़ करते हैं तो। चलिए आप देखते हैं किस तरीके से हमें फाइनल पोज करना होता है। अपने फाइनल पोज की तरफ चलेंगे हम सभी लोग। तो वज्रासन में बैठना है पहले। वज्रासन में बैठने के बाद आपको क्या करना है, हिप्स को ऊपर उठाने के बाद आपको अपने दोनों हाथों से अपनी एड़ियों को पकड़ लेना है। एड़ियों को पकड़ने के बाद आपको अपनी बैक को हंच करते अपने फोरहेड को अपने नीज से टच करना है और धीरे धीरे अपने हिप्स को अप कीजिए। जितना हो सके आपको अपने हिप्स को ऊपर की तरफ उठाना है। ब्रीथिंग पर ध्यान दीजिए।
इसमें आपको हो सकता है कि ब्रीथिंग में थोड़ी दिक्कत आए क्योंकि आपका जो पेट है वो प्रेस होता है, एब्डोमेन मसल्स एंगेज होती हैं, साथ ही आपकी चिन जो है वो जंगलों की तरफ प्रेस होती है, तो आपका जालंधर बंद भी लगता है यहाँ पर। हाँ, वापस आने के लिए धीरे धीरे एल्बोज को बेंड करते हुए इस तरीके से आपको वापस आना है।
तो जैसे कि आपने देखा आपकी कोर मसल्स भी जो है एंगेज होती हैं, तो ये आपके डाइजेशन को एक्टिवेट करने में, आपके पाचन तंत्र को अच्छा करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपकी जो डाइजेस्टिव फायर है, आपकी जो जठराग्नि है, उसको प्रदीप्त करता है, जो कि आपके डाइजेशन में हेल्प करती है। आपका खाना अच्छे से पचने लगता है। अगर आपको और भी समस्याएं हैं इनडाइजेशन की, आपको समस्या है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम की, तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये आपके वात और पित्त को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो वात मतलब आपके शरीर में जो वायु है, एयर है, जो आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है उसमें, पित्त जो है वो आपकी एसिडिक प्रॉब्लम है, उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है इस आसन के अभ्यास में। वापस आने के लिए आपको इस तरीके से वज्रासन वापस आते हैं। वज्रासन से आने के बाद आपको दाएं पैर को सीधा कर देना है और बाएं पैर को सीधा करके आप इस तरीके से दंडासन में आकर इस आसन के अभ्यास को छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों, ये हमने आपको दी जानकारी शशांकासन यानी कि rabbit pose के बारे में। तो जैसे कि आपको बताया कि इस आसन के बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं और अगर आप लगातार अभ्यास करते हैं प्रतिदिन और आप फाइनल पोज तक पहुंच जाते हैं तो आपको इस आसन के अनगिनत फ़ायदे होने वाले हैं। और साथ ही साथ ये जो है एक फॉरवर्ड बेंडिंग पोज है, तो जो एडवांस फॉरवर्ड बेंडिंग पोज हैं जैसे कि एक पाद स्कंदासन और पाद स्कंदासन, भूगर्भ आसन, इन आसनों के लिए ये आपको प्रिपेयर करता है। बहुत अच्छी प्रिपरेटरी प्रैक्टिस है आपके इन सारे एडवांस पोजेज के लिए। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि इस जानकारी के साथ आप अच्छे से इस आसन का अभ्यास कर पाएंगे और ये जानकारी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके आसन के अभ्यास को बेहतर बनाने में और आप शशांकासन के सारे लाभ ले पाएंगे इस जानकारी के साथ। तो चलिए दोस्तों, आप कीजिए शशांकासन rabbit pose का अभ्यास। हम मिलते हैं आपसे अगले अभ्यास में नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।